संतशिनोमनिय अचारे गुरुवर श्री पित्या सागर जी महराज की जे अर्हम युक्प्रणेता पूच्चे गुरुवर शी फ्रणा मैं सागर जी महराज की जे ओम, अर्हम, नमा स्वाथ्याय प्रेमी बंदु आप सभी का अचारी उमा स्वामी द्वारा विरजित गागर में सागर भरने वाले अनोखे ग्रंथ शिरी तत्वार्थ सूथ ग्रंथराच जी के स्वाध्याय में स्वागत है। विगत दो परशों में हमने व्रत्व विज्ञान अध्याई एक से लेकर व्रत्विज्ञान अध्याई साथ तक का सफ़र तै किया है और अब हम अपने अतिशे पुन्यफल से कर्म बंद विज्ञान अध्याई आठ के स्वाध्याई में कर्म बंद के बारे में जान सकेंगे में उन्हें यह जटिल विचे भी बड़ी असानी से समझाएगा स्वाध्याय प्रारंप करने से पहले हम अध्याय आठ का सूत्र पाथन कर लेते हैं ताकि हम इन्हें कंधस्त कर सके यदि आपने पिछले अध्यायों की मौखिक सूत्र पाथन परिक्षा नहीं दी है तो भी आपको यह पाथ अवश्य करना चाहिए और इन्हें कंधस्त करने का प्रयाज भी करना चाहिए मुख्ष मार्गस्य नेतारं भेतारं कर्म भूरतां ग्यातारं विश्वतत्वानां वंदे तदगुड लब्धये मिथ्या दर्शना विरती प्रमाद कशाय योगा बंध हेतव सकसायत्वा जीव कर्मणो योग्यान पुदगला नादत्ति सबंध प्रकृती स्थित्यनुः प्रदेशास्तद विदय आद्यो क्यान दर्शना वरण वेदनी मोह नीया योर नाम गोत्रांत राया ह। पंच नव द्वेष्टा विन्षती चतुर्द्वी चत्वारिन्षत द्वी पंच भेदाय थाक्रमम् मतिस्रतावधी मनह परियय केवलानाम चक्छू रचक्छू रवधी केवलानाम निद्रा निद्रा प्रचला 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 इस्त्यान गरध्यश्च सतसत वेद्य दर्शंचारित्र मोहु निया कसाय कशाय वेद्य नियाख्या स्त्री द्वी नव शोडश वेदा सम्यक्त मिथ्यात्व तदवयान्य कशाय कशाय हास्य रत्य रति शोक भै जगुपसा स्त्री पुन्न पुन्सक वेदा अनंतानु बंध्य प्रत्याख्यान प्रत्याख्यान सं जुलन विकलपाश चैकशह, क्रोध मान माया लोभाह, नारक तैरिय अग्योन मानुस तैवानी, गतिजाती शरीरांगो पांग निर्मान बंधन संगहात संस्थान सहनन, स्पर्श रस गंधान गंध वर्डान पूर्व्य गुरुलगू पगहात, परगहाता तपोध्यो तोच श्वास विहायोगते है, प्रत्येक शरीर, त्रस्वग, सुस्वर, शुव, शूक्ष, परयाप्ती इस्थिरादे यशहकीर्ती सेतराणी तीर्थ करत्वंच, उच्चैर नीचैस्च, दानला भोगो पभोग वीर्यानां, आदितस्ति श्रणा मंतरायस्य, च त्रिंशत अगरो पमान्या युशह, अपरा द्वादश मुहूर्ता वेदनी यस्य, नाम गोत्रियो रष्टव, शेशाडा मंतर मुहूर्ताह, विपाको नुभव, स यथानाम, ततस्च निर्जरा, नाम प्रत्याह सर्वतो योग विशेशाद सूक्ष्मैक चेत्रावगह इस्थिता सर्वात्म प्रदेशेश्वनंतानंतप प्रदेशाह सदवेध्य शुभाय और नाम गोत्राणी पुन्यम अतो न्यत्पापम इतितत्वार सुत्रे अश्टमोध्याय पूचि मुनिष्टे कहते हैं कि सिर्फ सूत के पाथन से ही हमारी विशुद्धी कई गुना बढ़ जा आती है तो चलिए अब हम चलते हैं कर्म बंद विज्ञान की कख्षा की और कि मोख्षमारवस्यनेतारम भेकतारम करम भूरताम ग्यातारम विश्वतत्वानाम वंदेतत गुड़लत्वे देवाजी देव आदिम तिर्थंकर शीरिशवनात भगवान ने की वरतमान शाशन नायक स्री वर्द्वान महावीर भगवान ने की परम पुझ्या चर गुर्वर श्री विक्देश्व मर्जी वर्वारवस्य की तत्वार शूत्गरंत राश के अस्टमध्याय में बंद तत्व का वर्ड़न करते हुए सभी कर्म प्रकृतियों के नाम बताते हुए कर्मों के बंद प्रकृति बंद के माद्यम से किन-किन उत्तर भेदों के साथ में होते हैं ये बताया जा रहा है ग्याना वर्ण कर्म की पंच प्रकृतियों दर्शना वर्ण कर्म की नो कर्म प्रकृतियों इसके बारे में वर्ड़न सुनने के बाद अब यहां पर वेदनी कर्म के बारे में बताया जाना इस्ट है सदशद वेद्दे वेद्दे यानि जो वेदन के योग्य होता है और जिसके माध्यम से हमें वेदना यानि ज्ञान भी होता है और अनुभाव भी होता है उसे वेद्द कहा जाता है और वह वेद्द दो परकार का बताया जाता है एक सत रूप और एक असत रूप यहाँ पर सत सब्द सुख के अर्थ में है जिसे हम साता कहते हैं, सुख कहते हैं वह यहाँ पर सत सब्द के माद्दे हम से खा गया और उसी का विपरीद जो असत है वह दुख है, वह असाता है वेदनी यह कर्म है जिसके दो भेद हैं एक साता वेदनी और एक साता वेदनी इसमें जो साता वेदनी कर्म है इस कर्म का परिपाक आत्मा के अंदर जीव को जब अनुभूती में आता है जीव जब साता वेदनी कर्म का फल भोगता है जब जीव के लिए साता वेदनी कर्म अपना उदै दे करके उसे फलान भूती कराता है तो उस समय पर जीव को सुख की प्राप्ती होती है और वह सुख जिस तरह की परिस्थिती हो उसी के अनरूप उस जीव को मिलता है मनुष है तो मनुष गती का सुख देव है तो देव गती का सुख और यह सुख मुख्य रूप से जो प्राप्त होता है वो देवगती में प्राप्त होता है क्योंकि लंबे समय तक सारिरिक और मानसिक रूप से सुखी रहने का जो अनुभव होता है वो देवगती के जीवों को ही होता है मनुष्य गती की जीवों में भी सुख रहता है तिरियंच गती में भी थोड़ा सा रहता है लेकिन तिरियंच गती में सभी तिरियंचों को नहीं होता किनी किनी को हो सकता है और मनुष्य गती में तो सुख दुख के साथ चलता है कभी भी सुख के उपर आपत्ती आ जाती है कभी भी सुख के उपर अटेक हो जाता है और वो दुख के रूप में बदल जाता है तो एकांत ते जो सुख देने का भाव है वो साता वेदनी करम के माद्यम से होता है और वे लंबे समय तक एकांत रूप से सुख दिते रहने की प्रक्रिया देवों में घटे दोती है मनुष्य के भव में सुख मिलता तो है लेकिन पद पद पर दुक्की भी उसे आशंकाएं बनी रहती है इसलिए जो सुख शारिरिक और मांसिक रूप से उपलब्द होना चाहिए वो मांसिक सुख के कारण इस साता वेदनी के उपर ही निर्वर करते हैं जो भी जीव सुखी है इस मनुष्य जनब में भी अपने शरीर को लेकर के नीरोग हैं अपनी मन में किसी भी प्रकार की चिंताएं भै नहीं हैं उसको लेकर के निश्चिंत हैं परिवार के बीच में रहकर के भी जन्हें सब अनकूलताएं मिलती हैं प्रेम मिलता है इसने ही बातसले के साथ रहते हैं जिन्हें अपने व्यापार आदी में भी कोई आशंकाएं नहीं हैं कि व्यापार कभी भी डूब जाएगा कि कम हो जाएगा कि कुछ छूट रहा है कि कुछ लुट रहा है ऐसा जिन्हें कुछ भी नहीं है वो जीव भी इस साता वेदनी करम के उदै से ही सुखी है तो यह साता वेदनी करम है जो हमें हर तरीके के शुख देता है इश्ट बंधुओं की प्राप्ति होना, अनिश्ट के संयोगों से बचे रहना और हमेशा द्रव्य छेत्र काल भाव, चारों की अनकूलता बना के रखना ये इस साता वेदनी करम के उदै पर ही संबव होता है जो यह साता वेदनी करम का उदै यहाँ पर करम के सिर्फ उदै के रूप में ही है अभी तक हमने जो पड़ा था ग्याना वरण, दर्शना वरण उनमें करमों के उदै से तू ग्यान का आवरण होता है और हमारी ग्यान, दर्शन आदी संपदाएं उससे ढख जाती है तो हमारे अनुजीवी गुणों का घात होता है लेकिन यहां जो सुख हो रहा है, यह करम के उदै से ही हो रहा है तो जब आवरण होते हैं, तो आवरण में छयूपसं भाव डालना पड़ता है आवरणों में कुछ आवरण हलका हो जाए, कुछ पड़ा भी रहेगा तो उसको हम छयूपसं भाव कहते हैं तो आवरन में जब छयुप्षम पना आता है तब कुछ भीतर का ग्यान दर्शन आदी गुण परकट होता है और ये जो है ये कर्म का ही उदय है कर्म का ही फल है और कर्म का ही संबेदन है तो वेधनी करम का उदय होता है, इसका च्छुप्षम नहीं होता, इसके उदय में ही सुख मिलेगा, साता वेधनी के उदय में सभी प्रकार से सुख की प्राप्ती होना, और असाता वेधनी के उदय में तरह तरह के दुखों की प्राप्ती होना हो, जैसा करम का उदय होगा, उस तरह के दुख मिलते हैं कभी व्यक्तिव शरीर से नीरोग होते हुए भी घर परिवार से संपन होते हुए भी कुछ ऐसे लोग परिवार में आ जाते हैं जिनके माध्यम से उसके लिए तरह तरह की पीडाय, तनाव और तरह तरह की उसे आपतियां महशूश होती रहती हैं तो ये जो घर में तरह तरह के बाताबरण जीवों को महशूश होते हैं इन में भी वो असाता वेदनी कर्म ही कारण होता है तो असाता वेदनी कर्म तरह तरह का फल देता है शारिरिक दुख के रूप में भी मानशिक दुख के रूप में भी परिवार से होने वाले दुख के रूप में भी किसी भी तरह का दुख हो तो वै असाता वेदनी के माध्यम से होता है तो इस वेदनी करम के उदय में यही दो प्रिकार के मुख रूप से संवेदन होते हैं जो संसार में सभी जीवों को होते रहते हैं और हर जीव सुक्त के संविधन की इच्छा करता है दुख से हमेशा बचने के लिए उपाय करता रहता है तो जो बाहरी उपाय करता है वे उपाय तब सार्थक हो जाते हैं जब भीतर भी कर्म का उदय अनुकूल हो और भीतर अगर साता वेदनी करम के उदय नहीं है हम बाहर से कुछ उपाए करें भी तो वह सब उपाए हमारे लिए प्रतिकूल बढ़ने लग जाते हैं एक ही विद्या, एक ही कोई भी मंत्र या एक भी कोई भी विधी जिसके माद्यम से दूसरे लोग सुख उठाते हैं जब भीतर अपने करम का उदय तीब्र होता है तो उसी के माद्यम से जो भी चीजें फिर मिलती हैं उस सब हमारे लिए दुख रूप होती है तो ये सब इस साता वेदनी और असाता वेदनी करम का परिपाग है जो संसार में हर जीव इस सुख की प्राप्ति के लिए दोड़ रहा है लेकिन किसी को नहीं मालूम कि भीतर से जो सुख मिलता है वो करम के उदय से मिलता है तो ये करम जन्य ये सुख है जो हम मैशूश करते हैं कि हाँ हम सुखी हैं पूछा भी जाता है भाई साता है शुख है तो आप एक दूसरे से पूछ पताई भी करते रहते हो दूसरों की भीतर की साता पूछते रहते हो साता है साता का मतलब साता वेदनी करम का उदय चल रहा है मतलब कि आपके लिए सुख है तो कोई भी कारेज जो आप आपस में भी किसी भी तरह के व्यवहार के रूप में भी करते हो तो उसमें भी सुख की ही इच्छा रखते हो और सुख की ही कामना करते हो एक दूसरे के लिए भी सुख की कामना ही की जाती है संसार में सभी जीव सुखी हो सरवे वबन तुशुक ने तो ये सुख का मतलब है कि सभी के अंदर वास्तम में साता वेदनी करम का उदय आए तो ये जीव सुखी होता है अगर भीतर से ये करम का उदय नहीं है तो बाहर कितनी भी चीज़ें संपनाएं पड़ी रहें वो सब दुख की रूप में रहती हैं क्योंकि असाता वेदनी कर्म उसे सब चीज़ों के लिए प्रतिकूल रूप में उसके लिए अनुभूती कराता है तो हम इन कर्मों के उदय को देखकर के कर्म की प्रकृतियों को समझें कि ये कर्म प्रकृतियां हैं कर्म के सुभाव हैं बैसे तो हमें कुछ भी मैसूस नहीं होता लेकिन जब हम इन कर्म प्रकृतियों के कारे देखते हैं तो इन कर्म प्रकृतियों का भी ग्यान हमें होने लग जाता है जब हम इदर इनके नाम सीख रहे हैं और बैसे ही उनके जब हम काम देखते हैं तो हमें भीतर से फिर मेशूस होने लग जाता है कि हाँ ये साता है ये असाता है और जो साता है वो भी कर्म है असाता है वो भी कर्म ही है तो इस तरह से भी भीतर से अगर अनवूती होने लगे तो प्रकृती बंद समझ में आने लगेगा इसी को यहाँ पर वेदनी कर्म के दो भेदों के रूप में बताया गया अब ये वेदनी के साथ मैं आपको बताया था कि वेदनी तब तक काम नहीं करती जब तक कि उसको लिए मोहनी कर्म साथ न दे क्योंकि किसी भी तरह का सुख या दुख होता है उस सुख और दुख की अनवूती मोह के साथ होती है तो मोहनी कर्म का प्रकरण जो यहाँ पर है वो सबसे अच्छा भी है और सबसे बड़ा भी है और समझने योग भी है तो मोहनी कर्म का ही है अब प्रकरण प्रारम बोता है जिसमें कि मोहनी कर्म के जो 28 भेद आपको बताए गए थे 28 प्रकार के जो कर्म होते हैं उन अश्टा विन्सती कर्म प्रकृतियों की जानकारी इस अगले शुत्र से दी जाती है। इस्त्री पुन्न पुन्सक वेदा अनंतानु बंध्य प्रत्याख्यान प्रत्याख्यान संजलन विकलपाश चैकशह क्रोध मान माया लोभा ये इतना बड़ा सूत्र है। गई और उसमें भी मुख्य रूप से पहले मोहनी कर्म को दो भागों में विभाजित किया गया। दर्शन चारित्र मोहनियों यानि दर्शन मोहनी और चारित्र मोहनी ये मोहनी कर्म के दो भेद हैं। मोहनी कर्म का मतलब जो आत्मा को मोहित करें। के अंदर मोह पैदा करे और परवस्तूओं से मोह पैदा होने पर उनके माध्यम से आत्मा के अंदर अलग-लग तरह की विक्रती पैदा करे उसका नाम मोहनी कर्म है तो ये मोहनी कर्म में जब दर्शन मोहनी आता है तो दर्शन का मतलब यहाँ पर अब देखने का काम नहीं है क्योंकि देखने वाला करम तो दर्शना वरनी करम था अब यह दर्शन स्रद्धा को बताने वाला है तो जो हमारी आस्था को विश्वास को स्रद्धा को मोहित कर दे मोहित करने का मतलब उसको विपरीत कर दे और सही सरद्धान न होने दे उसको कहते हैं दर्शन मोहनी और जो चारित्र को हमारे लिए न होने दे चारित्र के प्रती हमारे अंदर प्रतिबंध पैदा करे उसको बोलते हैं चारित्र मोहनी तो ये दो प्रकार के मोहनी कर्म है जिसके माद्यम से जीव के अपने ही स्रद्धान और चारित रूप जो गुण है उनका घात होता है तो दर्शन मोहनी कर्म जीव के अंदर विप्री स्रद्धा पैदा करता है और चारित्र मोहनी कर्म जीव को चारित्र नहीं होने देता उसको सकसाई बनाए रख करके उसे चारित्र से रहित रखा रहता है यही दो कर्म हैं और इनी मोहनी कर्म के इन दो भेदों को आगे और भेदन इनका करके कसाई और अकशाई भेदनी ये इसके दो भेद आगे किये जाते हैं ये वेद बस्तुतर चारित्र मोहनी के हैं जो दर्शन मोहनी है उसके वेद आगे अलग बताए जाएंगे चारित्र मोहनी के जो दो वेद हैं वो दो प्रकार से हो जाते हैं कसाय वेदनी और अकशाय वेदनी और इसके साथ में चारित्र मोहनी ये कर्म लगा हुआ है अगर हम इसको पूरा नाम पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा कसाय वेदनी ये चारित्र मोहनी ये और अकसाय वेदनी ये चारित्र मोहनी ये कर्म फिर इसके ही कर्म से भेद करते हुए आगे कहते हैं त्वी नव शोडस भेदा यानि कि दो भेद तो ये हो गए दर्शन मौनी और चारित्र मौनी अब इसमें जो अकशाई भेदनी हैं इनके भेद यहाँ पर अकशाई भेदनी हैं तो 9 भेद और 16 भेद इनके और किए जाते हैं सबसे पहले भेद किये दर्शन मोनी चारित्र मोनी अकशाय और कसाय वेदनी फिर इसके चारित्र मोनी के दो भेद हुए कशाय वेदनी और अकशाय वेदनी और फिर जो है कसाय 16 प्रकार की है उसका वैडन करते हुए आगे उन करम प्रकृतियों को बताया जाएगा यहाँ पर जो तीन भेद हैं वो वस्तुता दर्शन मोहनी करम के हैं जो सम्यक्त मिथ्यात और सम्यक्त मिथ्यात के रूप में जाने जाते हैं तो सम्यक्त मिथ्यात और सम्यक्त मिथ्यात को यहाँ पर तदुभाई के रूप में लिखा हुआ है तो सम्यक तो भी दर्शन मोहनी करम का ही एक भेद है मिथ्यात भी दर्शन मोहनी करम ही कहलाता है और सम्यक मिथ्यात भी तुमाने सम्यक भी है और मिथ्यात भी है ऐसा जो मिस्र भाव है यह मिस्र भाव मिला हुआ भाव कहलाता है ये भी दर्शन मोनी करम का ही भाव है तो चलिए आज के कक्षा की एक क्विक डिविशन कर लेते हैं सूत्र आठ में हमने वेदिने करम के दो भेद साता और असाता वेदिने को जाना वेदिय वेदन के योग्य होता है जिसके माध्यम से हमें वेदिना यानी ज्यान और अनुवफ होता है यहां सत का अर्थ सुक या साता है और असत इसका विपरीत दुख या असाता है एकांतता सुक देने का भाव साता वेदिने करन के माध्यम से होता है इसका उदे जीव को फलानुभूती कराता है, उस समय उसे परिस्सिती की अनुरू सुख मिलता है, जैसे देवकती में लंबे समय तक शारिरिक और मानसिक सुख, लेकिन मनुष्य भव में मिले सुख में पत पत पर दुख की आशंकाय बनी रहती है, साता वीदने कर्म के उद चारू की अनुखूलता रहती है, जो भी जीव सुखी होते हैं वे इसके उदे से ही सुखी होते हैं, यह हमें हर तरीके के सुख देता है, जैसे शारिविक और मानसिक सुख, चिंताबैसे, मिस्चिंता, परिवार में अनुखूलता, ग्रेम, व्यापारादी में आशंकाय पहित होना हमने जाना था कि ग्यानावरण आवरण कर्मों के उदे में हमारे ग्यानादी अनुजीवी गुणों का घात होता है इसके छे उप्षम में आवरण कुछ हलके होते हैं और कुछ रकट होते हैं लेकिन यहां साता वेदने कर्म के उदे से ही सुख होता है वेदने कर अनुसार ही दुख मिलते हैं जैसे शारी रेक मानसिक दुख परिवाय से होने वाले दुख आदी संसार में सभी जीव मुख्य तह इनी कर्म जन्य सुख दुख का समदेदन करते हैं वे सुख की प्राप्ति के लिए दौडते हैं और दुख से बचने का उपाई करते हैं उसक कर्मोदे के कारण वही उपाए किसी को सुख और किसी को दुख दे सकता है जब हम व्यभार में पूछते हैं साता है या सरवे भवन्तु सुखिनह में सब जीवों के सुख की कामना करते हैं तो यह सुख वास्तव में साता वेधनिय के उदे से उत्पन्न सुख होता है हम इ कि इनके स्वभाफ का ज्यान कर सकते हैं इनके काम भी नाम के अनुरूभ होते हैं सातकर्म से हमेंसाता और असाता कर्म से असाता महसूस होती है हमने जानना था विल दुख की अनुभूति मुह के साथ होती है बिना मोहुनिय के साथ वेदिने काम नहीं करता सूत्र नौ में हमने मोहुनिय कर्म की अश्ट विंचती अर्थाद 28 कर्म प्रकरतियों को जाना मोहुनिय कर्म आत्मा को मोहित करता है आत्मा के श्रद्धा और चारित्र गुणों का गहत करता है और मोहु पैदाकर अलग-अ विक्रती पैदा करता है दर्शन चारित्र मोहनिया में इसके दो भेद बताए हैं पहला दर्शन मोहनिये हमारे दर्शन अर्थात श्रद्धा आस्ता को मोहित कर विपरीत करता है सही श्रद्धान नहीं होने देता दूसरा चारित्र मोहनिये हमारे अंदर चारित्र नहीं होने सूत्र के अनुसार सम्यत्व मिध्यात्व सम्यत्व मिध्यात्व को यहां तदुभय लिखा है। अइथाद यह मिश्रभाव है जिसमें सम्यक्त्व भी है और मिध्यात्व भी तो चलिए अब हम सबी जुनवानी स्तुति करेंगे और तत पर श्यात समय होगा आज के सवाल का सिरी जिनवानी जग कलानी जग जण मदतम मोरी जण मन हारी गड़ हर हारी जम जराभव रोग हरी तित्थियरानं दिव जुनिम जो पड़ै सुनै मैये धारै अब समय है आज के प्रतियोगिता प्रश्ने में भाग लेकर आकशक पर उसका जीतने का आप अपने फोन को क्यूआ कोट स्क्यान करने के लिए तयार रखे या दियेगा लिंक पर जाएं आप अपना उत्तर चुन कर हमें कल शाम पांच बजे तक फेच सकते हैं तीन भाकिशाली विजेताओ को मिलेंगे आकशक पुरसकार विजेताओ का नाम इसी कारिक्रम में हर अविवाय को खोशित किया जाएगा साथी सभी प्रश्नों के सही उत्तर भी बताए जाएंगे आच का सवाल है जिसके माध्यम से हमें ज्ञान भी होता है और अनुभव भी उसे क्या कहा जाता है सावध्य, वैद्य, मुह, अंत्राए, अध्याय आठ की कक्षा 24 के आज के सवाल का सही उत्तर है कर्म भूमी के तिरियंच में अगर आप किसी कारुन वर्श कोड को स्कैन ना कर पाए हो तो आप क्लास की वेबसाइट पर जाकर भी उन्हें अटेंट कर सकते हैं इस लिंग पर चाए या QR कोड को स्कैन करें धन्य है हमारा पुन्य जो मुनिष्टी हमें कर्म बंद जैसे कठिन विशे को इतनी सरलता के साथ समझा रहे हैं ताकि हम देली लाइफ में कर्म बंद के कारणों को जान कर उनसे बच सकें और यह ज्यान अब अपने मित्र, परिवार, समाज के लोगों को इस स्वाध्या से जोड कर उन तक बहुचा सकते हैं आप सिर्फ उन्हें हमारी वेबसाइट e-tv.arham.yoga शेर करें और उन्हें इन सभी क्लासिस के साथ साथ मिलेगा अभ्यास प्रश्ण करके अपने ज्यान को प्रगाड बनाने का मौका और आज के सवाल में कुरुसका जीतने का तो आज ही अपने बच्चों को, मित्रगणों को और परिवार्चनों को इस अनुते स्वाध्या से जोड अपना और उनका पुन्य बढ़ाए ओम अरहम नम्हा